Hello student, welcome to my YouTube channel R.N Education Foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे समाकलन, जिसमें आप पढ़ रहे हो समाकलन के निश्चित समाकलन बहुत अच्छे तरीके से पढ़ सके। आज हम जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है, निश्चित समाकलन के कुछ गुणधर्म। ये गुणधर्म आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आप इनको नहीं सीखोगे तो इस चैप्टर में आप लगाने में प्रॉब्लम होगी, प्लस आप आठ नंबर के क्वेश्चंस भी छोड़ जाओगे। इसलिए क्या करते हैं, इसको सीखते हैं कैसे क्या किया जाता है। चलो देखते हैं। ये गुणधर्म लिखा हुआ, आप स्क्रीनशॉट ले लो, और इतने का ये लिखा हुआ। तो चलो देखते हैं, इसमें P2 है तो P, P0 से लेकर P4 तक हम समझते हैं। P5 थोड़ा सा डिफरेंट है, उसको नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, लेकिन आज P4 तक हम समझ लेते हैं कि P4 होता क्या है, इनको कैसे हम यूज करते हैं पूरा। तो देखिए कौन कौन से कैसे हैं, कैसे हम यूज करते हैं, जब तक आप इनको नहीं समझोगे। और ये वाला है और इसमें तो ये तो बताएंगे ही। देखो P4 में P0 में क्या कह रहा है, एक सेकंड इसको हम छोटा कर दें और आपको लिखते हुए समझाते हुए चले, बस समझते हुए चले जाओ। प्रूफ को पेपर में पूछा नहीं जाता, इसलिए हम प्रूफ आपको नहीं बता रहे हैं कि प्रूफ आपको बता रहे हैं। बस आप इनका लिखने का और मेथड यूज करने का तरीका आप अच्छे से सीख लीजिए। जब आप सीख लेंगे तो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए, लिखा हुआ है पी नॉट। पी नॉट कहता है अगर कोई भी क्वेश्चन लिखा हो कि ए टू बी और एफ एक्स और ये क्या लिखा हो डी एक्स, तो ये बराबर क्या हो जाएगा कि A to B F T D T. मतलब यक्स यहां पर था, यहां पर डी एक्स था, लेकिन यक्स के स्थान पे टी पुट कर दिया और इसके स्थान पे टू टी पुट कर दिया, तो उसके मान में कोई चेंजिंग नहीं होती है। ठीक, समझ में आ चुका होगा कि एक्स के स्थान पे टी रख दो तो वहां पर कोई रिप्लेस नहीं करना, ना तो लिमिट बदलना, हमेशा आंसर सही आ जाएगा। ठीक, दूसरा P1 के नाम से देखो कौन सा है, सब ऐसे रहेगा, ए टू बी और एफ एक्स और ये कितना डी एक्स हो जाएगा। लेकिन इसी की लिमिट चेंज कर दो। लिमिट चेंज करने का मतलब होता है कि ये लोअर लिमिट है तो इसको अपर लिमिट बना दो, अपर लिमिट को लोअर लिमिट, लेकिन तो ये क्या होगा एफ एक्स डी एक्स रहेगा, लेकिन इनके मान में क्या हो जाए चेंजिंग हो जाएंगी। ये पॉजिटिव था, जब नीचे वाला ऊपर ले जाओ, ऊपर वाला नीचे ले जाओ, तो चिन्ह क्या कर दोगे बदल दोगे, लेकिन मान नहीं बदलता। बस आपको इतने ही याद रखना है कि कैसे इसको अप्लाई करेंगे। प्रूफ भी है लेकिन प्रूफ पेपर में पूछा नहीं जाता, इसलिए प्रूफ हम आपको नहीं बता रहे।
बस आप इनका तरीका देख लीजिए। जैसे अगला मिल जाए ए टू बी और एफ एक्स और ये क्या हो जाए डी एक्स हो जाए, तो इनको कैसे यूज करते हैं। अगर कोई ऐसे मिल जाए A less than C less than कितना बी, ऐसे, यानी ए और बी के कोई बीच का नंबर सी हो तो आप ऐसे लिख सकते हो ए टू सी और एफ एक्स डी एक्स, फिर प्लस ये देखो ए से सी गया, और फिर इसके बाद सी से बी और एफ एक्स डी एक्स, यानी ऐसे हम लिख सकते हैं। तो बस ध्यान देना कि ये चीज इसके क्या होनी चाहिए, यहाँ पर जो ये लिखा गया है तो देखो इनके क्रॉस में है, ये चीज आपको दिख रहा है, तो ये क्या है क्रॉस में है, ये चीज इसमें ध्यान देना बस। तो ये क्रॉस में ये ऐसे है तो हमें ना इनको लिख सकते हैं, तो इसको आपको लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए आपने स्क्रीनशॉट लिया ही था इसलिए इसको हम रफ कर देते हैं, आप समझ भी चुके होंगे कि इनको कैसे यूज करते हैं। फिर देखिए P2 हो गया, फिर P3 देखते हैं। P3 क्या लिखा हुआ है कि ए टू वी और फिर लिखा हुआ एफ एक्स और डी एक्स, ये लिखा हुआ है। फिर इसके बाद देखो जब इनको ऐसे अप्लाई करते हैं कि ए टू बी ऐसे रहेगा, लेकिन x के स्थान पे पहले इनकी लिमिट जोड़ दो, a plus B minus x of d x, ये हो जाएगा। मतलब इसकी लोअर लिमिट दोनों को ऐड करके माइनस एक्स के घटाकर x के स्थान पे पुट कर दीजिए, तो ऐसे अप्लाई कर देते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्या इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी पे सारा क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। लिखा हुआ है कि जीरो टू ए और ये लिख जाए एफ एक्स और ये डी एक्स लिखा हो, तो हम इनको लिख सकते हैं जीरो टू ए, नीचे हमेशा जीरो मिलेगा और ये मिल जाएगा अपर लिमिट माइनस एक्स, यानी एक्स के स्थान पे क्या ए माइनस एक्स हो गया, ये डी एक्स हो गया। तो ये सबसे ज्यादा आपके लिए जरूरी है, यही क्वेश्चन आपसे पेपर में ज्यादातर पूछे जाते हैं और ये इसको आपको सीखना है। ठीक, अगला देखो, अगर इनमें P5 है इसको भी बता देते हैं। P5 कहता है कि जीरो से टू ए रहे और एफ एक्स और ये डी एक्स हो, तो इनको आप इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हो जीरो टू ए और ये कितना एफ एक्स हो जाएगा और डी एक्स, फिर प्लस जीरो टू ए और ये लिख सकते हैं F two A minus x d x. इनको ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर कहीं आवश्यकता पड़ेगी तो बराबर यूज करेंगे, नहीं मिलती तो इसका यूजेस बहुत कम है। तो जीरो टू ए, तो A zero to A F x d x, फिर zero to A F two A minus x, ऐसे इनको लिख सकते हैं, कहीं जरूरत पड़ेगी तो यूज करते हैं, नहीं तो ये ना के बराबर कहीं यूज नहीं मिलता है। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ठीक, इसका भी ले लिया होगा, आगे तो बताएंगे। अब क्वेश्चन थोड़ा सा सीख लेते हैं कि क्वेश्चन कौन कौन से हैं, उनको अच्छे से सॉल्व करते हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन है, देखो चाहे जैसा क्वेश्चन मिले उसको आई मानेंगे, तो आई बराबर zero to pi by two और ये हो जाएगा cos square x d x. इसको आप क्या मान लीजिए इक्वेशन फर्स्ट। अभी आपको हमने बताया था पी फोर, पी फोर याद हो गया होगा। पी फोर क्या था कि जीरो टू ए और एफ एक्स और डी एक्स, क्योंकि जीरो मिला तो जीरो, ए मिला तो ए का मतलब नीचे जीरो मिलेगा तो ए अप्लाई होगा, फिर जीरो टू ए और f a minus x of d x, तो ये होगा। अब समझ में नहीं आया होगा तो यहाँ ध्यान देना कैसे क्या करते हैं कि x बराबर अपर लिमिट कितना, देखो a minus x, तो pi by two minus x रखने पर, तो देखो समीकरण एक में ऐसे रखो, यानी पी फोर से हम इनमें जब रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, i बराबर zero to pi by two और ये हो जाएगा cos square pi by two minus x of d x हो जाएगा। सूत्र अप्लाई करिए, zero to pi by two हो जाएगा, कॉस का हो जाएगा, देखो cos pi by two minus theta बराबर साइन थीटा स्क्वायर है तो sine square x d x हो जाएगा। इनको आप इक्वेशन सेकंड मान लीजिए, इसको फर्स्ट मान लीजिए। अब आपको ये देखो फर्स्ट हो गए, अब दोनों को ऐड करो, यानी फर्स्ट ध्यान दो फर्स्ट प्लस सेकंड जब ऐड करेंगे तो यहाँ पे आई है, यहाँ पे आई, तो आई प्लस आई हो जाएगा। और देखो इसमें कितना लिखा हुआ है, zero to pi by two हो जाएगा और लिख सकते हैं cos square x d x हो जाएगा, फिर plus zero to pi by two हो जाएगा, फिर लिख सकते हैं sine square x of d x. यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम इनको जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा टू आई और zero to pi by two हो जाएगा। तो देखो अगर integration को बाहर ले लें और डी एक्स को, तो ये लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर एक्स और plus sine square x of d x. तो आप जानते हो sine square theta plus cos square theta बराबर कितना होता है, वन होता है। तो ये हो जाएगा pi by two one d x. One का integration करोगे तो कितना आ जाएगा, तो टू आई बराबर ये हो जाएगा वन का एक्स आ जाएगा और zero to pi by two हो जाएगा। तो देखो आई की वैल्यू निकाला जाता है तो वन बाई टू, टू इधर गुणे में उस तरफ जाएगा भाग में, तो ये पाई बाई टू माइनस कितना जीरो, जब गुणा करा दोगे तो कितना आ जाएगा पाई बाई फोर, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो देखो कितने आसानी से सॉल्व कर लिया, वैसे सॉल्व करते तो बहुत लंबा होता। तो बस हमें ऐसे ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है, चाहे जैसा क्वेश्चन मिले। तो चलो आप स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, हम रफ कर देते हैं।
देखो अगला है दूसरा, सेम इसी प्रकार का, आई बराबर लिखा हुआ है zero to pi by two और ये हो जाएगा अंडर रूट साइन एक्स बटे under root sine x plus under root cos x और ये हो जाएगा डी एक्स। ये इतना हो गया। अब आप देखो अभी हमको बताए थे P4 से, P4 से हम क्या करते हैं कि इसमें x बराबर अपर लिमिट कितना pi by two minus x रखने पर यही करते हैं, जो अपर लिमिट है वही आप क्या करिए इसमें रखिए। तो रखेंगे तो कितना, अभी आपको बताए थे सेम वही लिख दिया जाता है थ्योरम। तो देखो zero to pi by two हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर ये हो जाएगा साइन और pi by two minus x हो जाएगा और divided by under root sine pi by two minus x होगा, फिर plus under root cos pi by two minus x, ये इतना हो जाएगा ऑफ डी एक्स हो जाएगा। अब आप देखो कि इन पे आई बराबर zero to pi by two अगर हम अप्लाई करते हैं साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है कॉस थीटा, तो ये कॉस एक्स हो जाएगा और इसको लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस थीटा, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स हो जाएगा और फिर प्लस और इसको लिख सकते हैं कितना अंडर रूट साइन एक्स हो जाएगा ऑफ डी एक्स। इनको इक्वेशन क्या मान लीजिए, सेकंड मान लीजिए। अब दोनों को क्या कर दो, ऐड कर दो, यानी फर्स्ट प्लस सेकंड। तो फर्स्ट तो आई था और सेकंड भी आई साइड में है और इसको याद भी होगा, ना याद होगा दिखा देते हैं। अंडर रूट ऐसे लिखा हुआ जैसे वैसे लिख देते हैं, लिखा हुआ है zero to pi by two under root sine x बटे under root sine x plus under root cos x और डी एक्स हो जाएगा। फिर प्लस यहाँ पे भी zero to pi by two under root ये हो जाएगा कॉस एक्स बटे under root cos x plus under root sine x. देखो हमने जैसे का तैसे नोट कर दिया दोनों को। अब इनको आई आई जोड़ेंगे तो टू आई हो जाएगा, integration को बाहर ले लो zero to pi by two हो जाएगा। जब इनको बाहर ले लेंगे तो ये क्या लिखा जा सकता है अंडर रूट साइन एक्स बटे under root sine x plus under root cos x हो जाएगा। फिर प्लस इसमें भी अगर बाहर इसको लिख दें तो ये क्या हो जाएगा कॉस एक्स लेने के बाद साइन को आगे लिख दो कॉस को पीछे लिख दो, तो ये अंडर रूट साइन एक्स और प्लस अंडर रूट ये हो जाएगा कॉस एक्स ऑफ कितना डी एक्स हो जाएगा। अब आप देखो कि जब इन पे ले लेंगे तो टू आई बराबर कितना zero to pi by two हो जाएगा। तो देखो हर बराबर है तो लिख सकते हैं under root sine x plus under root ये cos x divided by under root sine x plus under root ये हो जाएगा cos x of d x. ये इससे कैंसिल आउट हो गया। जब इससे कैंसिल आउट हो गया तो क्या बचा, टू आई बराबर तो zero to pi by two, यहाँ वन बचा और डी एक्स बचा, तो टू आई बराबर वन का integration कितना होता है, एक्स होता है, और zero to pi by two हो जाएगा। और अगर हम आई की वैल्यू निकालें तो आई बराबर कितना, ये जाएगा वन बाई टू और रखेंगे तो पाई बाई टू माइनस कितना जीरो, तो गुणा कराओगे तो पाई बाई फोर, ये इसका क्या होगा आंसर हो जाएगा। तो बस ऐसे ही क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं, चाहे जैसा क्वेश्चन होगा आसानी से आंसर आ जाएगा। तो आपको समझ में भी आ रहा हो कैसे क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट आप ले लिए होंगे, एक सेकंड हम रफ कर दें। आगे देखिए क्वेश्चन सेम चार नंबर ऐसे ही लगेगा, तीन नंबर और बता देते हैं। आप देखिए चार नंबर आप लगा लोगे, तीन नंबर क्वेश्चन बड़ा कर देते हैं, ना दिख रहा हो। क्वेश्चन नंबर तीन, चार एक ही जैसा, यानी पहला दूसरा तीसरा चौथा सब एक ही फॉर्मेट पे लगने वाले हैं, तो एक ही जैसा लगेगा। क्वेश्चन नंबर हम तीन बता देते हैं आपको, ताकि थोड़ा सा पावर है उससे आप परेशान ना हो, इसलिए बता दें। देखो तीन नंबर क्वेश्चन आई मानिए, लिखा हुआ है zero to pi by two और लिखा हुआ है साइन की power three by two x और डी एक्स, फिर बटे ये हो जाएगा साइन की power three by two x और प्लस कॉस की power three by two x, इसको इक्वेशन फर्स्ट। आप जानते हो पी फोर से, तो पी फोर वही है, जीरो लिखा हुआ है इसीलिए पहचान, नीचे जीरो लिखे अब ऊपर कुछ भी हो तो पी फोर से एक्स बराबर क्या करते हैं, अपर लिमिट माइनस एक्स रखने पर, तो आप देखो रखोगे तो ये कितना हो जाएगा, आई बराबर zero to pi by two हो जाएगा, और लिख सकते हैं साइन ये हो जाएगा थ्री बाई टू और pi by two minus x और ये डी एक्स हो जाएगा, फिर बटे ये हो जाएगा साइन यहाँ पर भी pi by two minus x और ये plus power three by two रहेगा ही, और ये हो जाएगा कॉस थ्री बाई टू और ये pi by two minus x, ये इतना हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा। अब आप देखो इनको कैसे सॉल्व करें क्वेश्चंस को, तो देखो zero to pi by two हो जाएगा, साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है कॉस, पावर में कोई चेंज नहीं, कॉस एक्स हो जाएगा, साइन नब्बे माइनस थीटा तो cos three by two x हो जाएगा और कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर कितना sine three by two x हो जाएगा, ये डी एक्स हो जाएगा। इनको इक्वेशन सेकंड मान लो और इसको फर्स्ट मान लो, इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को जोड़ दो यानी फर्स्ट प्लस सेकंड, तो आपके सामने ऐसे लिखा हुआ है, इनको हम क्या करते हैं, जैसे तैसा जोड़ देते हैं। तो देखो i बराबर कितना हो जाए, i प्लस आई, और लिख सकते हैं zero to pi by two हो जाएगा, और साइन की power three by two x और डी एक्स हो जाएगा, और प्लस ये हो जाएगा कॉस लिखा था, साइन लिखा था, साइन लिखा था sine three by two x और प्लस कॉस की power three by two x हो जाएगा, और ये डी एक्स लिखे ही थे, तो ये zero to pi by two हो जाएगा, और लिखा यहाँ पर कितना, कॉस की power three by two x और डी एक्स हो जाएगा, बटे cos cube three by two x होगा और plus sine three by two x, ये इतना हो जाएगा। अब दोनों में से इंटीग्रे इसको जोड़ेंगे टू आई, integration को बाहर ले लो zero to pi by two, और देखो जो हर ये है वो हर ये, इसलिए अंश को जोड़ दो, तो ये हो जाएगा sine three by two x और plus cos three by two x और बटे इनको भी ऐसे sine three by two x और plus cos three by two x हो जाएगा और डी एक्स हो जाएगा। ये इससे कट गया, अगर ये इससे कट गया तो ये कितना बचा, टू आई बराबर zero to pi by two हो जाएगा, तो वन बचा, क्योंकि वन का integration करिए टू आई बराबर कितना हो जाएगा एक्स और zero to pi by two हो जाएगा। अब आप क्या करो, लिमिट पुट कर दो, जब आप लिमिट पुट करोगे तो कितना हो जाएगा टू आई बराबर ये होगा पाई बाई टू और माइनस कितना जीरो, तो देखो आई बराबर कितना one by two into pi by two, तो आई बराबर कितना पाई बाई फोर। तो देखो कितना आसानी से, क्योंकि आई ही माना था, तो ऐसे ही क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं। आप स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लें, यहाँ तक आपने ये ले लिया होगा और ये भी ले लिया होगा। चलिए इसमें क्वेश्चन आपको दिख ही रहा है, तो क्वेश्चन आप ऐसे पांच नंबर सेम क्वेश्चन है, पावर फाइव दिया गया उससे कुछ नहीं, इसका भी आंसर पाई बाई फोर हो जाएगा। और इसके बाद जो क्वेश्चन आप यहाँ तक लगा लीजिएगा, थ्योरम अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि प्रॉपर्टीज बताएगा उसको ध्यान से याद रखिएगा, बिना उसके नहीं आने वाला है। और प्रॉपर्टी जो फोर बताएं पी फोर, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको आप याद रखिए और मस्त रहिए। आपको इसी में से जरूर एक ना एक क्वेश्चन आपको आठ नंबर में देखने मिलेगा। एक चीज़ और, एग्जाम्पल्स भी सॉल्व कर लीजिएगा NCERT बुक का, ताकि आपको बाहर से क्वेश्चन देखने को ना लगे, नहीं तो कहोगे कि हमने प्रश्नावली पढ़ा, इसके बाद बाद में आपको क्वेश्चन बाहर से दिखे, वो बाहर से क्वेश्चन एक भी नहीं आता, बस NCERT से आते हैं। NCERT का जो एग्जाम्पल्स है इस चैप्टर का, यानी यहाँ पर एक्सरसाइज का, उसको आप देख लीजिए, अच्छे से क्वेश्चन आपको सॉल्व हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ताकि, ताकि अदर बच्चे पढ़ सकें और वो भी समझ सकें, समझ सकें। वीडियो देख लें। Thank you so much.